अरे भाई अंकित, क्या हुआ? बहुत परेशान लग रहे हो।
क्या बताऊं सर अब आपको,
अरे बताओ बताओ, शर्माओ मत यार।
अब मुझे कुछ डिफरेंट करना है, कुछ अलग हटके शानदार करना है।
कुछ डिफरेंट करने के लिए हटके सोचना पड़ेगा और ऑर्डिनरी चीज़ों में भी आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ढूंढना पड़ेगा।
कैसे समझाओ आप मुझे,
चलिए अंकित सर, तो मैं आपको इंस्पायर करने के लिए बहुत ही शानदार स्टोरी सुनाता हूँ और लगता है ये बच्चों को भी काफ़ी इंस्पायर करेगी सर अपने।
कैसी स्टोरी? अच्छा,
ठीक है, तो ये स्टोरी है सर हार्डी की और रामानुजन की।
हार्डी कौन? हार्डी शांदू?
अरे नहीं भाई, हार्डी सांधू नहीं, the great mathematician GH Hardy.
अच्छा, तो बिल्कुल बच्चों आपको भी बहुत इंस्पायर करने वाली है।
चलिए
तो सुनते हैं किशोर सर हमको कौन सी एक स्टोरी जो है सुनाने वाले हैं।
तो बच्चों चलो स्टार्ट करते हैं अपनी स्टोरी। और ये स्टोरी है श्रीनिवास रामानुजन और GH Hardy sir की। थोड़ा सा मैं उनके बारे में आपको पहले बता देता हूँ। जो GH Hardy थे उनका पूरा नाम था गॉडफ्रे हेरोल्ड हार्डी और श्रीनिवास रामानुजन का नाम तो आपने सुना ही होगा, इंडिया के ग्रेट मैथमेटिशियन थे और जिनके बर्थडे के ऊपर अपन नेशनल मैथमेटिक्स डे भी सेलिब्रेट करते हैं। श्रीनिवास रामानुजन का जो पूरा नाम था, उनका पूरा नाम था श्रीनिवास रामानुजन अयंगर। कहते हैं वो बचपन से ही बहुत ही ब्रिलियंट थे। इनका जन्म तमिलनाडु के ईरोड डिस्ट्रिक्ट में हुआ था और बचपन से बहुत ही ब्रिलियंट होने की वजह से ऐसा कहा जाता है कि जब वो 6th class में थे ना, तब 12th class की बुक के सॉल्यूशन कर देते थे और उनके ट्यूशन भी लिया करते थे। जैसे जैसे वो सीनियर क्लासेस में आते गए तो मैथ्स सब्जेक्ट की तरफ उनका इंटरेस्ट और बढ़ता गया और इसका रिजल्ट ये हुआ कि मैथ्स की तरफ तो उनका इंटरेस्ट बढ़ता गया, लेकिन जो अदर सब्जेक्ट थे उनका इंटरेस्ट उसकी तरफ बिल्कुल भी नहीं था। और एज ए रिजल्ट क्या हुआ, वो बाकी सब्जेक्ट में तो फेल हो जाते थे लेकिन मैथ्स में वो हमेशा टॉप करते थे। अब आगे क्या हुआ, फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से उन्हें मद्रास जाना पड़ा कुछ कमाने के लिए। वहां पे वो किसी और फ्रेंड के टच में आए और वहां से उन्हें इंग्लैंड की फेलोशिप मिली और इंग्लैंड की फेलोशिप मिलने के बाद में वो इंग्लैंड चले गए और कहते हैं कि इंग्लैंड में ही उन्हें GH Hardy sir मिले थे, जो मैथमेटिक्स के बहुत ही बड़े प्रोफेसर थे उस टाइम के। उनके टच में आए और उनके साथ में रहते हुए उन्होंने मैथ्स में बहुत सारी डिस्कवरीज की। ऐसा कहा जाता है कि GH Hardy sir और श्रीनिवास रामानुजन सर ने साथ में मिलके 3900 plus theorem plus formula invent किए थे उन्होंने। कितने? 3900 प्लस फॉर्मूलाज और थ्योरीज उन्होंने इन्वेंट की थी, डिस्कवर की थी उस टाइम पे। फिर कुछ टाइम बाद में उनकी हेल्थ डाउन हो गई और हेल्थ डाउन का रीजन जो था वो था टीबी। एक्चुअली श्रीनिवास रामानुजन को टीबी हो गया था, ट्यूबरकुलोसिस हो गया था, जिसकी वजह से उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट करवाना पड़ा।
कुछ टाइम तक वो हॉस्पिटल में एडमिट रहे, लेकिन उनकी हेल्थ में कुछ भी बेनिफिट नहीं हुआ, कुछ भी सुधार नहीं हुआ। फिर उनका मन था कि मैं इंडिया चले जाऊं फिर से। वो इंडिया चले गए और उनकी तबीयत दिन ब दिन और बिगड़ती चली गई। जब जीएच हार्डी को इनके बारे में पता चला कि रामानुजन की तबीयत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है और उनकी हालत बहुत ख़राब है, तो जीएच हार्डी उनसे मिलने के लिए हॉस्पिटल जाने का डिसीजन लेते हैं। अब जीएच हार्डी की भी एक स्पेशल क्वालिटी थी, जैसा कि आपको मैंने बता दिया वो बहुत ही ग्रेट मैथमेटिशियन थे। तो वो जब भी कहीं पे भी नंबर को देखते थे तो नंबर को ऑब्जर्व करते थे और उस पर वो एनालिसिस करते थे कि इस नंबर में ऐसा क्या इंटरेस्टिंग है जो इस नंबर में मुझे मिल सकता है। तो ऐसा कहते हैं कि जब वो हॉस्पिटल मिलने के लिए जा रहे थे तो जिस टैक्सी से वो जा रहे थे उस टैक्सी का नंबर था 1729। अब पूरे रास्ते जीएच हार्डी सर बस यही सोचते रहे कि यार 1729 जो ये नंबर है ना, थोड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है, बाकी इसका जो लॉजिक है वो उनको समझ में नहीं आ रहा था। फाइनली वो हॉस्पिटल पहुंचते हैं और श्रीनिवास रामानुजन से मिलते हैं और रामानुजन से पहले उनकी हालात के बारे में पूछते हैं, उनकी हेल्थ के बारे में पूछते हैं और जो उनकी पर्सनल टॉक होती है वो कंप्लीट करते हैं। वो उनके घर बार के बारे में, उनके हेल्थ के बारे में पूछते हैं और फाइनली जो उनके दिमाग में चल रहा था, क्या चल रहा था उनके दिमाग में डियर? उनके दिमाग में चल रहा था ओनली 1729 नंबर। वो पूछते हैं रामानुजन से पूछते हैं, यार रामानुजन ये 1729 जो नंबर है मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है यार, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा कि इस नंबर के पीछे का लॉजिक क्या है। तब श्रीनिवास रामानुजन उस नंबर को सुनते हैं और उस नंबर को सुनने के बाद में 30 to 40 seconds का जो उन्हें सोचने के लिए टाइम चाहिए था वो टाइम लेते हैं और फिर वो कहते हैं जीएच हार्डी सर से, हार्डी सर 1729 जो है ना ये बोरिंग नंबर नहीं है, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग नंबर है। और इंटरेस्टिंग नंबर कैसे है my dear, ये वो बताते हैं ये 1729 जो नंबर है, this is the smallest number that can be expressed as the sum of the cube of two different number in two different ways। मतलब इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं 1729 की बात करूं तो इन्हें मैं दो डिफरेंट नंबर के क्यूब के सम में लिख सकता हूं, वो भी दो डिफरेंट वे में। अब बात करते हैं वो नंबर कौन कौन से हैं। तो अगर आप देखेंगे my dear, तो प्यारे बच्चों, तो फर्स्ट नंबर तो बनता है आपके पास में 1। What is the cube of 1? 1 का क्यूब होता है 1। और अगर मैं 1 के क्यूब के साथ में 12 के क्यूब को ऐड करता हूं, and what is the cube of 12? 12 का क्यूब होता है 1728। So 1728 plus 1 and that is equal to 1729, जो कि उस टैक्सी का नंबर था। It means the cube of 1 plus the cube of 12 and it becomes 1729। अब सेकंड डिफरेंट वे कौन सा है? If you are writing the cube of 10 plus cube of 9, it means the cube of 10 is 1000 And the cube of 9 is 729. It means 1000 plus 729. Again it will be 1729. तो ये जो नंबर है ना, इस नंबर को आप दो नंबर्स के क्यूब के सम में फॉर्म में लिख सकते हो, वो भी दो डिफरेंट वे में। आगे जाकर इसी नंबर को अपन HR number बोलते हैं। H किसका नंबर है? H stand for Hardy और R stand for Ramanujan. तो ये नंबर जो था, ये नंबर है HR number my dear. तो बताइए डियर, कैसी लगी ये स्टोरी आपको?
वाह, क्या इंटरेस्टिंग स्टोरी थी सर, और बहुत इंस्पायरिंग थी। तो बच्चों, I hope आप सभी को भी बहुत इंटरेस्टिंग सी स्टोरी लगी थी। एक क्वेश्चन मेरा है सर आपसे कि ऐसे और कितने नंबर्स हैं?
अभी तक अंकित सर 6 नंबर डिस्कवर हो चुके हैं जो HR number के फॉर्मेट पे वर्क करते हैं अपने पास में।
अच्छा, तो ऐसे 6 नंबर्स जो है वो कौन कौन से, एक बार आप सभी कमेंट करके जरूर से बताइएगा।
ये अच्छा सर, ये जो 6 नंबर डिस्कवर हुए ना, ये सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में रिप्लाई करके बताएंगे और कौन से ऐसे 6 नंबर है जो HR number वाली थ्योरी पे वर्क करते हैं।
बिल्कुल।